गंगा दशेहरा पर आस्था की डुक्की लगाने के लिए रविवार को देश भर में श्रद्धालू पवित्र नदियों की घाटों पर उम्ड़े। पंड़या और गरीबों को दान देना हम लोगों करतब है और इसे आप चलते हुए जीवन के साथ साथ अंतकाल में भी एदान पूल काम आता है और इससे संसार का भला होता है देश के उद्नेत होती है आज यही के दिन गंगा जी का यहां पूजन भाव करना जी उनके जिसे क माना जाता है कि इस दिन गंगा में स्नान करने से सभी पापों से मुक्ती और मोक्ष मिलता है रविवार की सुभे श्रधालों ने वारणसी में पवित्र नदी के घाटों पर पूजा की और डुपकी लगाई आज की जिन भागजी ने ने तपस्या के अपने पूरुजों को टारने के लिए तो उनोंने तपस्या के तो गंगा जी प्र Sanskrit बरहुआ जी प्रसंदो वर्रमाजी के बहुते नहीं तो में बहिं अना वांट को चोड़तोर दूँगा पड़ प्रते प्रतिपिया प्र אות बहुत दूर से आते हैं यहां पर भगवान की जल भी ले जाते हैं अपने घर और नहातित होते हैं पूजा करते हैं दान दच्वना करते हैं इस दिन दान पूर्ने की काफी महिमा है उत्तर प्रदेश के भदोई में गंगा घाट पर शधालों की भारी भी डूम्री अयोध्या में देश घर से श्रधालों पहुचे उन्होंने पवित्र सरीयों नदी में डुपकी लगाई कि आसनार करके आसनार करने से मन खुस हो गया है अब व्याफसा बहुत बढ़िया है कैसी लगी अब बहुत अच्छा लगी है प्या कहना चाहिए बहुत अच्छा है उत्राखन के हरिद्वार में भी गंगा दशेरा मनाने के लिए भारी संख्या में लोग जुटे इस खास दिन मतुरा में श्रधालू ने यमुना नदी में डुपकी लगाई श्रधालू में बहुत अच्छी ओंगड़ है और यहां देखा जा रहा है तो बहुत अच्छी सफाई भी है और बड़ा आनन्द आ रहा है गंगा भारत की सबसे पवित्र नदी मानी जाती है इसका सांस्कृतिक और अध्यात्मिक महत्व है माना जाता है कि गंगा नदी में शारिरिक और अध्यात्मिक दोनों तरह से शुद्ध करने की ताकत है गंगा दशेरा इसकी पवित्रता का सम्मान करने का त्योहार है